सामाने मिष्रधातूएं उनके घटक तथा उप्योग मिष्रधातू पीतल ब्रास अवियव घटक Cu-Zn कोष्ठक में 70% प्लस 30% उप्योग बरतन बनाने में कासा Cu-Sn 90% प्लस 10% उप्योग सिक्का घंटी एवं बरतन बनाने में जर्मन सिल्वर, अव्यव घटक, C U plus Z N plus Ni, यानी 60% plus 20% plus 20% उप्योग बर्तन बनाने में. रोल्ड गोल्ड, अव्यव घटक, C U plus Al, 90% plus 10% आउप्योग सस्ते आभूशन बनाने में. गन मेटल, अव्यव घटक, C U plus Z N plus S N, 90% plus 2% plus 8% उप्योग तोप, गेर, बेरिंग बनाने में. डेल्टा मेटल, अव्यव घटक, C U plus Z N plus F E, यानी 60% plus 38% plus 2% उप्योग जहास के पंखा बनाने में. मुन्ज मेटल, अव्यव घटक, C U plus Z N, यानी 60% plus 40% उप्योग सिक्का बनाने में. डेल्टा मेटल, अव्यव घटक, C U plus Z N, 80% plus 20% उप्योग सिस्ते आभूशन बनाने में. मौनल मेटल, अव्यव घटक, C U plus N I, 70% plus 30% उप्योग शार रखने वाले बरतन बनाने में. टांका, सोल्टर, अव्यव घटक, C N plus P B, कोश्ठक में 67% plus 33% उप्योग जोडो में टांका लगाने में. रोज मेटल, अव्यव घटक, B I plus P B plus S N, यानी 50% plus 28% plus 22% उप्योग स्वचालित आटोमेटिक फ्यूज बनाने में. मेगनेलियम, अव्यव घटक, A L plus M G, 95% plus 5% उप्योग हवाई जहास के धांचा बनाने में. ग्यूरेलुमिन, अव्यव घटक, A L plus C U plus M G plus M N, यानी 95% plus 4% plus 0.5% plus 0.5% उप्योग बरतन बनाने में, रसोई के समान बनाने में. टाइप मेटल, अव्यव घटक, P B 82% plus S B 15% plus S N 3% उप्योग डाश. नोट, टांका, सोल्डर, गलनांत, लेड एवं टिन, जिससे ये बना होता है, से कम होता है. इसपात, लोहा एवं 0.1% से 1.5% कार्बन की मिश्रधातू इसपात कहराती है. इसपात के अन्य मिश्रधातू निमने हैं. एक, स्टेंलेंस इसपात, इसमें 18% क्रोमियम और निकेल होते हैं, ये संक्षारण या जंग प्रतिरोधी होता है, इसका उप्योग बरतन और शल्य उपकरन बनाने में किया जाता है. दो, तंगस्टन इसपात, 15-20% तंगस्टन, प्राच प्रतिशत क्रोमियम और कुछ वैनेडियम युक्त इसपात, तंगस्टन इसपात कहलाता है. इसमें उच्च तापो पर भी कठोरता बनी रहती है. इसका उप्योग वेधन यंत्रों तथा उच्च वेग खराद मशीनो के कर्तन इंतरों को बनाने के लिए किया जाता है. पीन, सिलिकन इसपात, 35% सिलिकन पर अतियंत कम कार्वन युक्त सिलिकन इसपात को ट्रांसपार्मर और विदिर चुमबक बनाने के लिए उप्योग किया जाता है. 15% सिलिकन युक्त सिलिकन इसपात अतितिक कठोर और अम में विशिष्ट चुम्बक करत्व का गुण आ जाता है इसका उपयोग स्थाई चुम्बक बनाने में किया जाता है प्रिष्ट 358 पांच मैगनीज इसपाथ साथ प्रतीशत से वीज प्रतीशत मैगनीज युक्त इसपाथ अत्यंत कठोर दिरिंट तथा टूट फूट रोध होता है इसका उपयोग हेलमेट शेल संदलन यंत्रावली रॉक क्रशिंग मेशीनरी तथा चोर अभे तिजोरी बनाने में किया जाता है जै निकेल इसपाथ इसमें क्रोमियम या निकेल या दोनों के कुछ प्रतीशत अंश विद्यमान होते हैं यदि निकेल 36 प्रतीशत हो अल्वों को बनाने में किया जाता है जिर्कोरियम धाटरु का प्रयोग अभेद या गोली सह मिश्रदा तुश्वात बनाने में किया जाता है एनियलिंग इस पाथ को उच्छताप पर गर्म कर दीरे धीरे ढडा करने पर उसकी कठोरता घढ़ जाती है इस प्रक्रिया को एनीडिंग कहते हैं अमल्गम, पारा के मिश्ट धातु अमल्गम कहराते हैं निम्न धातुएं अमल्गम नहीं बनाते हैं लोहा, प्लेटिनम, कोबाल्ट, निकेल, एवं टंग्स्टन आदी बारहा, आधातुएं आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार 22 आधात्वी ये तत्व नौन मटलिक हैं जिनमें 11 गैसें एक द्रव हैं तथा 6 दस ठोस हैं द्रव अवस्था स्थित अधातु ब्रोमीन अधातुएं समाने तहा उश्मा एवं विद्यूत की कुछ आलक होती हैं अपवाद ग्रेफाइड हाइड्रोजन हाइड्रोजन के तीन समस्थाने ग्याद हैं प्रोटियम 1H1 या H द्यूटोरियम 1H2 या D और ट्राइटीमियम 1H3 या T द्यूटीरियम के ऑकसाइड D2O को भारी जल कहते हैं भारी जल की खोज 1922 इस्वी में यूरे और वाशबर्न ने की थी साधरन जल के लगबग 6000 भागों में 9 भाग भारी जल का होता है भारी जल 3.8 डिग्री सेल्सिस पर जमता है भारी जल के उप्योग एक न्यूट्रोन मंदक के रूप में दो डिउटीरियम तथा डिउटीरियम के यौगिक बनाने में 3 ट्रेसर के रूप में 4 आयनिक वा अन आयनिक हाइड्रोजन में विभेद करने में मृदू एवम कठोर जल सौफ्ट एंड हार्ड वाटर जो जल साबुन के साथ आसानी से जाग देता है उसे मृदू जल कहते है और जो जल साबुन के साथ कठनाई से जाग देता है उसे कठोर जल यानि हार्ड वाटर कहते है जल की कठोरता दो प्रकार की होती है एक आस्थाई कठोरता टेंप्रेरिरी हार्डनेस दो स्थाई कठोरता पर्मिनेंट हार्डनेस आस्थाई कठोड़ता जल में बुझा चूना अत्वा दूधिया चूना डालने से दूर हो जाती है इस्थाई कठोड़ता जल की कठोड़ता यदि जल को उबालने से दूर नहीं होती है तो इस प्रकार की कठोड़ता स्थाई कठोड़ता कहलाती है जल की स्थाई कठोरता इसमें केलशियम और मेगनीशियम के सलफेट, क्लोराइट, नाइट्रेट आधी लवडों के गुले रहने के कारण होती है जल में सोडियम कार्बनेट डालकर उबालने से स्थाई एवं आस्थाई दोनों प्रकाल की कठोरता दूर हो जाती है जल की स्थाई कठोरता दूर करने की मुख्य विधी पर्म्यूटिट विधी है पर्म्यूटिट सोडियम जी ओलाइट को कहते हैं ऑक्सिजन के तीन समस्थानिक होते हैं 8016 99.76, 8017 0.0737 तथा 8018 0.204 प्रिष्ट 369 ओजोन O3 ये ओक्सिजन का एक अपरूप है समुन्दर तर्ट से 30-32 किलोमीटर की उचाई पर इसकी सांदरता अधिक होती है ये सूरिय से आने वाली पराबैंगनी किरनों अल्ट्रा वैलिट रेस के दुश प्रभाव से बचाती है सल्फर प्रिथ्वी पटल में सल्फर की प्रतिशत ता लगभग 0.05 प्रतिशत है सल्फर से प्राप्त अतियतिक मेहत्वबुन ओद्यों की रसायन सल्फियूरिक अमल है सांदर सल्फियूरिक अमल 98 प्रतिशत शुद होता है तथा इसकी नॉर्मलता 18M होती है सल्फियूरिक अमल के उप्योग 1. सल्फियूरिक अमल का मुख्य भाग उर्वरकों जैसे अमोनियूम सल्फेट सुपरफासफेट आधी के संचलेशन में प्रयूक्त होता है 2. पेट्रोलियूम शोधन में 3. संचालक बैटरी में ब्रिहत इस्तर पर 4. डिटर्जन्ट उद्योग में 5. रंजग द्रवियूं पेइंट तथा रंगों के संचलेशन में प्रयूक्त होने वाले मध्यवर्थी यौगिक बनाने में नाइट्रोजन आयतन की दृष्टी से वायूमंडल का 78 प्रतीशत भाग आणविक नाइट्रोजन है वायूमंडल सहित प्रित्वी पर नाइट्रोजन का अबाहूल्य भार अनुसार 0.01 प्रतीशत है नाइट्रोजन का उप्योग वहां भी करते हैं जहां किसी निश्क्रिय गैस की आवशकता होती है जैसे लोहा वहस्पात उद्योग में तनुकारत के रूप में द्रव नाइट्रोजन का उप्योग जैव पदार्थों के लिए प्रशीतक के रूप में भोजे पदार्थों को जमाने एवं निमनताप पर शडले चिकित्सा के लिए होता है नाइट्रोजन के यौगिकों में अमोनिय एक प्रमुक यौगिक है इसका निर्मान है बर्विधी द्वारा किया जाता है अमोनिय के उप्यो एक बर्फ बनाने में दो नाइट्रिक आमल के निर्मान में तीन यूरिया अमोनियम सलफेट आधी उरवरक बनाने में चार सोडियम कार्बोनेट एवं सोडियम बाई कार्बोनेट के निर्मान करने में पांच, अमोनियम लवन बनाने में छे विस्वोटक बनाने में साथ, कृत्रम रेशम बनाने में नोट, दरहनी पौधे की जड़ों में राइजोबियम नामक जिवाणू पाय जाते हैं जो नाइट्रोजन स्थिरीकरन पिक्सेशन आफ नाइट्रोजन में भाग लेते हैं प्रकास राश्चायनिक धूम या कोहरा फोटो केमिकल स्मॉग उन वाहनों को ये वाहनों तथा कारखानों से निकलने वाले नाइट्रोजन के ऑक्साइडों तथा हाइड्रो कारबनों पर सूर्य के प्रकास की क्रिया के कारण उत्पन होता है ये समान तहाग घनी आबादी वाले उन शहरों में होता है जहाँ पैट्रोल और डीजर वाले वाहन बहुत अधिक मात्रा में चलते हैं और नाइट्रिक अकसाइड NO निकालते हैं इससे आँखों में जलन होती है और आंसू आ जाते हैं ये कोहरा श्वसन तंत्र को भी हानी प नस्पति बदार्थों का आवशक अव्यव है ये हड्डियों तथा जीव कोशिकाओं DNA में उपस्तित रहता है फासफोरस अपरूपता प्रदर्शित करता है श्वेत फासफोरस लाल फासफोरस एवं काला फासफोरस इसके अपरूप है लाल फासफोरस श्वेत फासफोरस उसकी अपिक्षा कम क्रियाशील तथा अमल विले है। हेलोजन वर्ग 7A के तत्वों को हेलोजन कहा जाता है। फ्लोरीन का उप्योग एक, इसका उप्योग UF6 तथा SF6 बनाने में होता है। जिनको क्रमशाह परमाणू उर्जा उत्पादन तथा परावैदूति की डाय इलेक्ट्रिक में इस्तिमाल किया जाता है। प्रश्ट 360 दो HF के उप्योग द्वारा क्लोरो फ्लोरो कार्वन यौगिकों को फ्रियोन कहते है। इसका उप्योग प्रशी तक Čर्फरिज्रेंट के रूप में तथा एरोसॉल में किया जाता है। ननिस्टिक बरतन का उपरी परत टेफलोन का बना होता है। क्लोरिन का उप्योग अनेक कार्बिनिक उयॉगिकों जैसे पॉलिवाइनिल क्रोराइट, क्लोरिनिक कृट्थ हाइड्रो कार्बन, उश्रदियां, शाक नाशी तथा कीट नाशी के संच स्चलेशन में किया जाता है. ब्रॉमीन का उप्योग एथिलीन ब्रोमाइड के संचलेशन में होता है जिसको सीसाकृत पेट्रोल लिड़िट पेट्रोल में मिला जाता है इसके अतिरिक्त सिल्वल ब्रोमाइड एजी ब्र बनाने में ब्रॉमीन इस्तिमाल करते हैं जिसकी आवशक्ता फोटोग्राफी में होती है निश्क्रिये गैस, नॉबल ग्रेसेज आवर्त सारणी में शूने वर्ग में छे तत्व हैं हीलियम, HE, नियोन, NE, आरगन, AR, क्रिप्टोन, KR, जिनोन, XE, और रेडाउन, RN ये सभी तत्व रासाइनिक रूप से निश्क्रिये हैं, अतहा इन तत्वों को अक्रिये गैसें, inert gases या उत्कृष्ट gases, noble gases कहते हैं रेडाउन, RN, रेडाउन को छोड़कर अन्य सभी अक्रिये गैसें वायोबंडल में पाई जाती हैं आरगन, AR, आरगन का उपयोग मुखे तहा उच्चे तापिये धातु क्रमिक प्रक्रियाओं, धातुओं, अत्वा, मिश्र धातुओं की आर्क वेल्डिंग में निश्क्रिये वातवरण उत्परने करने तथा बिजली के बल्ब भरने में किया जाता है हीलियम, HE, हीलियम हलकी तथा आजवलनशील गैस है, इसका उपयोग एक गुबारों को भरने में दो, मौसम संबंदी अध्यनों के लिए तीन, थंडी वायू वाली नाभिकिये भट्टी में, चार, द्रव हीलियम का उपयोग निमनताप पर प्रयोगों में निमनतापिय अ चूना पत्थर या खड़िया को मृत्ति का लाल मिट्टी या शेल के साथ खूब गर्म करने से प्राप्त होने वाले पतार्थ को सीमेंट कहते हैं, इसमें केल्शियम के, ऐलुमीनेटों तथा सिलिकेंटों का मिश्रण होता है, सीमेंट उत्वादन संयत्रों को चूना पत करने पर जमने का गुण होता है, जल के साथ मिश्रत करने पर सीमेंट का जमना, उसमें उपस्तित कैल्शियम सिलिकेंटों और एलुमीनियम सिलिकेंटों का जल योजन के कारण होता है, सीमेंट में 2-5 पतिशत तक जिपसम C.A.SO.2H2O मिलाने का उद्देश सीमेंट के प्र प्रतिशत SiO2 बीस से 25 प्रतिशत Al2O3 पांच से 10 प्रतिशत Fe2O3 दो से 3 प्रतिशत MGO 2 प्रतिशत Na2O 1.5 प्रतिशत K2O 1.5 प्रतिशत SO2 एक प्रतिशत सन 1824 एसवी में एक ब्रतिश इंजीनियर जोसिफ एसपीडिन ने चूना पत्थर तता चिकनी मिट्री से जोडने वाला ऐसा नया पदार्थ बनाया जो अधिक शक्किशाली और जल रोधी था उसने उसे पोर्टलेंड सीमिन कहा क्योंकि ये रंग में पोर्टलेंड के चूना पत्थर जैसा था 2. कांच साधरन कांच सिलिका SiO2, सोडियम सिलिकेट Na2SiO3 और केल्शियम सिलिकेट का ठोस विलयन मिश्रन होता है कांच आ किस्टलिये ठोस के रूप में एक अतिशेत द्रव है इसलिए कांच की क्रिस्टलिये सनरचना नहीं होती और नहीं उसका कोई निश्चित गलनांख होता है प्रिश्ट 361 कांच के प्रकार संगठन एवं उप्योग कांच फ्रिंट कांच संगठन पोटेश्यम कार्बोनेट लेड ऑकसाइड वा सिलिका उप्योग कैमरा दुर्बीन के लेंस वा विध्युद्पल पैरेक्स कांच संगठन सोडियम सिलिकेट बोरियम सिलिकेट उप्योग प्रयोक्षाला के उक्करण दियोग त्यूबलाइट बोतने प्रयोक्षाला के उपकरण वा दैनिक प्रयोक के बरतन क्रुक्स कांच संगठन सीरियम ओक्साइड सिलिका उपयोग धूब चश्मों के लेंस पोटाश कांच संगठन पोटेशियम कार्बोनेट केल्शियम कार्बोनेट वा सिलिका उप्योग अधिक ताप तक गर्म किये जाने वाले कांच के बरतन वा प्रायोगिक उपकरण प्रकाशिय कांच, संगठन, पोटेशियम कार्बोनेट, रेड लेड तथा सीलिका उप्योग चश्मा, सुक्ष्मदर्शी, टेलिस्कोप एवं प्रिज्म बनाने में कांच का कोई निश्चित रासानिक सूत्र नहीं होता है, क्योंकि कांच मिश्टन है योगिख नहीं साधरन कांच का उसत संगठन Na2SiO2.CasiO3.4SiO2 होता है रेशेदार कांच का प्रयोग बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में किया जाता है कांच का अनीली करण कांच का वस्तूओं को बनाने के बाद दिशेश प्रकार की भट्टियों में दीरे दीरे ठंडा करते है इसक्रिया को कांच का अनीली करण कहते है कांच का रंग कांच में रंग देने के लिए अलप मात्रा में धातूओं के योगिक रंगीन में लाए जाते हैं धात्वे की योगिक का चुना वांचित रंग पर निर्भर करता है मिश्रित पदार्थ और कांच का रंग कोबाल्ट ओक्साइड कांच का रंग गहरा निला सोडियम क्रोमेट या फेरस ओक्साइड हरा सिलेनियम ओक्साइड नारंगी लाल फेरिक ऑक्साइड भूरा, गोल्ड क्लोराइड रूबी लाल, कैडेमियम सलफेट पीला, क्यूप्रिक लवन पिकॉक नीला, क्रोमिक ऑक्साइड हरा, मैगनीज डाई ऑक्साइड लाल, क्यूप्रस ऑक्साइड चतक लाल नोट, फोटो क्रोमेटिक कांच सिल्वर ब्रोमाईड की उपस्तिती के कारण धूप में स्वताह काला हो जाता है सभे साधरन साबुन उच्च वसीय अमलों जैसे सिटियरिटिक पॉलमिटिक अत्वा ओलिक अमल के सोडियम अत्वा पोटेशियम लवडों के मिश्टन से बनते हैं साबुन बनाने की क्रिया को साबुनी करण कहते हैं वो साबुन जो उच्छ वसीय अमलों के सोडियम लवन, कास्टिक सोडा होते हैं, कड़े साबुन कहलाते हैं, इनका उप्योग कपड़ा धोने में किया जाता है। प्लस टू तथा एफई प्लस त्री आयन के साथ आगुलनशी लवन नहीं प्रदान करता है। इसके उधारन है सोडियम अलकायल सलफोनेट, सोडियम एसकायल बेंजीन सलफोनेट आदी। डिटरजेंट एवं एंजाइम मिला हुआ पदार्द बहुती साफ दुलाई करता इस प्रकार की धुलाई को माइक्रो सिस्टम धुलाई कहते हैं। प्रिष्ट 362 आच प्रमुक विस्वोटक एक डाइनामाइट इसका विशकार सन 1867 इसवी में अलफेट नॉबल ने किया। ये नाइट्रो ग्लिस्ट्रीन को किसी अक्रिय पदार्द जैसे लकडी के बुर में नाइट्रो ग्लिस्ट्रीन की जगा सोडियम नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है। दो ट्राइनाइट्रो टालविन TNT ये टालविन C6H5CH3 के साथ सांद्र H2SO4 एवं सांद्र HNO3 की क्रिया से बनाया जाता है। इसकी विस्वोटक गती 6900 मीटर प्रती सेकिंड तीन, ट्राइनाट्रो फिनॉल TNP इसे पिकरिक अमल भी कहते हैं ये फिनॉल एवं सांद्र HNO3 अमल की क्रिया से बनाया जाता है। चार, ट्राइनाइट्रो ग्लिस्ट्रीन TNG ये एक रंगीन तेलिये द्रव है इसे नॉबल का तेल भी कहा जाता है। ये डाइनामाइट बनाने के काम आता है, ये सांध्र सल्फ्यूरिक आमल वा सांध्र नाइट्रिक आमल को ग्लीस्वीन के साथ अभिक्रिया करके बनाए जाता है 5. RDX RDX का पुरा नाम Research and Developed Explosive है इसका रासाइनिक नाम Cyclotrimethylene Trinitromine है इसे प्लास्टिक विस्वोटक भी कहा जाता है इसे विस्वोटक को USA में साई क्लोनाइट जर्मनी में Hexosan तथा इटली में T4 के नाम से जाना जाता है RDX में तापवार एवं आग की स्थिती को बढ़ाने के लिए ऐलुमीनियम चून को मिला जाता है RDX की विस्वोटक उश्मा 1510 किलो कैलोरी प्रती किलोग्राम होती है इसकी खोज 1899 एस्वी में जर्मनी के हैंस हैनिंग ने शुद्ध सपेद दानिदार पाउडर के रूप में किया था इसका उप्योग दूइतिय विश्वयुद्ध के दौरान इसे स्थर योगिक के रूप में परिवर्थ किया जाने के बाद प्रारम हुआ 6. गन पाउडर इसकी खोज रोजर बैंकन ने किया था इसका प्रथम अभी लेखित प्रयोग 1346 इसवी में अंग्रेजो द्वारा यूनान के युद्ध में किया गया था 6. उर्वरक फर्टिलाइजर्स म्रदा में बाहर से मिलाए जाने वारे वो रासाइनी पदार जो म्रदा को उपजाओ बनाने में सहायक होते हैं उर्वरक फर्टिलाइजर्स कहलाते हैं उर्वरक कई प्रकार के होते हैं ए नाइट्रोजन के उर्वरक इन उर्वरकों में मुख्यताह नाइट्रोजन तत्व पाय जाता है जैसे एक यूरिया ह2-N-C-O-N-H-2 यूरिया में छार्श प्रतिशत नाइट्रोजन की मातरा पाय जाती है दो-अमोनिया सलफेट अमोनियम सलफेट NH4-2-SO4 इसमें नाइट्रोजन अमोनिया के रूप में उपस्तित रहती है अमोनिया की मातरा लगबग 25 प्रतिशत होती है ये आलू के लिए अच्छा उर्वरक है नोट, अमोनिया सलफेट का प्रयोग चूना रही धूमी में नहीं किया जाता है प्रिश्ट 363 इन, केल्शियम नाइट्रेट ये नाइट्रोजन का सबसे अच्छा उर्वरक है बाजार में नार्वेजियन साल्ट पीटर के नाम से जाना जाता है चार, केल्सियम साइनमाइड CACN2 इसका प्रयोग बुआई कराने एक से पहले किया जाता है कार्बन के साथ इसके मिश्रन को बाजार में नाइट्रोलिम के नाम से बेचा जाता है B. Potassium के उर्वरक Potassium Fertilizers Potassium Chloride, Potassium Nitrate, Potassium Sulfate आधी Potassium के कुछ प्रमुक उर्वरक है C. Phosphorus के उर्वरक Phosphorus Fertilizers Super Phosphate of Lime Phosphate ही धातुमल Phosphorus के प्रमुक उर्वरक है Super Phosphate को हड़ियों को पिसकर बनाय जाता है इसमें 16 से 20 प्रतिशत P2O5 रहता है 14. उत्प्रेरन उत्प्रेरन, Catalyzes ऐसे रासायनिक पदार्थ जो अपनी उपस्तिती मात्र से किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग को परिवर्दित करने की ख्रमता रखते हैं तता स्वयम अभिक्रिया के अंत्व में रासायनिक रूप में अभिप्रभावित होते हैं उत्प्रेरक कहलाते हैं तता ये क्रिया उत्प्रेरन कहलाती है उत्प्रेरक की खोच कश्रे बर्जिलियस को दिया जाता है प्रमुक उत्प्रेरक कुछ प्रमुक तत्थ है पुरा तत्वा वशेशों अत्वा फॉसल्स की आयू निर्धारित करने के लिए रेडियो सक्रिय कार्बन C14 का उप्योग सबसे अधिक किया जाता है यदि किसी द्रव में घुलनशील पदार्थ मिला जाए तो द्रव का प्रिष्ट तनाव भर जाता है यदि क्लोरोफार्म को सूर्य के प्रकाश में वायू मंडल में खुला छोड़ दिया जाए तो वो विशेली गैस फास जीन में बदल जाती है वायू मंडल ये मुक्त नाइट्रोजन को नाइट्रेट में परिवर्तन करने के करिया नाइट्रोजन स्थिरी करन कहराती है मिटी में एक शार कत्व को घटाने के लिए जिपसम का प्रयोग किया जाता है टलकम पाउडर के निर्माण में थियो फैसवर्ट करनिच का उप्योग किया जाता है पानी की स्थाई कठोड़ता दूर करने के लिए पोटेशियम क्लोराइड सरवाधिक उप्युक्त है बर्व जमने में जिलेटिन बर्व को पिघलने से रोकने के लिए मिलाया जाता है शुश्क बर्व अर्थाथ ठोस कार्बन डायोकसाइड को गरम करने पर वो सीधे गैस में परिवर्तित हो जाती है पिक्रिक एसेड एक कार्बनिक योगिक है जिसका उप्योग प्रयोक्षालाओं में अभी कर्मक के रूप में किया जाता है सैकेरीन के निर्मान टाई टूलूइन से होता है ये श्वेट क्रिस्टल ये एरोमेटिक योगिक है जो शरकरा की अपेक्षा 550 गुना अधिक मीठा है किन्तु इसका कोई कैलोरी मान नहीं है क्रीम एक प्रकार का दूध होता है जिसमें विवसा की मात्रा बढ़ जाती है तदा पानी की मात्रा कम हो जाती है प्रेश्ट 364 एक किलोग्राम शेहट से लगभर 3500 कैलोरी उर्जा प्राप्त होती है नाइट्रस ऑकसाइट को हसाने वाली गैस कहते हैं खोज प्रिस्टले हड्डियों में 8% फासफोरस होता है फासफीन गैसों का उप्योग समुद्री यात्रा में होम सिगनल देने में किया जाता है प्लोरीन गैस फूलों का रंग उढ़ा देती है सुरक्षद दिया सलाईयों में लाल फासफोरस प्रयोग किया जाता है यूरिया में 46% नाइट्रोजन की मातरा है बरतनों में कलाई करने में अमोनियम क्लोराइट का प्रयोग किया जाता है शुद्ध एलकोहल में बेंजीन या इथर मिलाकर पावर एलकोहल के रूप में हवाई जहास के इंधन में प्रयुक्त होता है कृत्रम सुगंदिन पदार्थ बनाने में एतिल एसेटेट का प्रयुक किया जाता है यूरिया पहला कार्बनिक पदार्थ है जिसे प्रयोक्षाला में बनाया गया सिरके में एसेटिक अमल C-H3-COOH पढ़ा जाता है एसेटीलीन का प्रयोक प्रकाश उत्पर्ण करने में किया जाता है रक्त के प्रभा को रोकने के लिए फेरिक लोराइड का प्रयोक किया जाता है सौर सेलो में सीजियम प्रयोक्त होता है पीले फासफोरस को जल में रखा जाता है समुद्री घास में आयोडिन पाया जाता है खाना बनाते समय सरवाधिक मात्रा में विटामिन नश्ट होते हैं रजत दरपन बनाने में ग्लुकोस का प्रयोग किया जाता है दूद पायस कोलाइडी तंत्र है यदि दूद से क्रीम को अलग कर दिया जाए तो दूद का घनत पर बढ़ जाता है असपतालों में कृत्रम सांस के लिए प्रयोक सिलांडरों में अकसिजन एवं हीलियम का मिशनन होता है धंडे देशों में हिमां कम करने के लिए कारों के राडियाटरों में एथिलीन-गलाई-कॉल मिला जाता है पुराने तैल चितरो Oil Paintings के रंगों को फिर से उभारने के लिए Hydrogen Peroxide काम में आता है Sodium को मिट्टी तेल में रखा जाता है सबसे अधिक घरत्व वाला या सबसे भारी तत्व है Osmium Os सबसे कम घरत्व सबसे हलका एवं सबसे प्रबल अपचायक तत्व है Lithium Li सबसे प्रबल उपचायक है Oxidizing है Fluorine F Sulfate Swen Platinum भी कहते है सरवादिक विद्यू चारकता वाला तत्व चांदी AG है Radon Gase ये तत्वों में सबसे भारी है Polyneum PO के सरवादिक समस्थानिक होते है 27 Sulfuric Amd H2SO4 को Oil of Vitroil भी कहा जाता है Novel धातु है Ag, A, U, P, T, I, R, H, G, P, D, R, H, R, U, O, S Methanol CH3OH को जब बहुत कम मात्रा में भी लिया जाए तो गंभीर विशाक्तन के साथ-साथ ये अंध्यपन के कारण बन जाता है कांच हाइड्रोक्लोरिक अम्र HF में गुलंशीन सिलिकेट बनाता है इसी कारण HF का भंडारन कांच के वर्तरों में नहीं किया जा सकता है सोना का घनत्व पारा के घनत्व से जादा होता है इसी दिए सोना पारा में डूप जाता है Bisphenol खादे समवेश्थन सामगरी फूट पैकेजिंग माटेरियल के पिकास के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला रसाइन है जीनोन को स्ट्रेंजर गेस भी कहते हैं इसी के साथ रसाइन विज्ञान से जुड़ी ये जानकारियां समाप्त होती है प्रिष्ट 365